एक वीकली ट्रेडिंग खत्म हुई, मतलब मंडे से लेके फ्राइडे तक जो ट्रेड चालू है पाँच दिन, उसको हम लोग एक वीक कहते हैं और वो वीकली ट्रेड खत्म हुए, मतलब एक वीकली कैंडल प्रिंट हो चुका है। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। हम देख रहे हैं weekly market review. Weekly market review में हम कोशिश करते हैं समझने की कि पूरे वीक में मार्केट का परफॉर्मेंस क्या रहा और उस वीक के बेसिस पे हम लोग समझेंगे कि डेली चार्ट्स पे और आवरली चार्ट्स पे कैसे पैटर्न बन सकते हैं और मार्केट कहाँ जा सकता है। हम देखें तो वीकली एक बड़ा टाइम फ्रेम है और अपने बड़े टाइम फ्रेम को ही ज़्यादा करके छोटे टाइम फ्रेम फॉलो करते हैं। मतलब जो बड़ा टाइम फ्रेम अगर अप ट्रेंडिंग है तो छोटा टाइम फ्रेम भी अप ट्रेंडिंग ही होगा, वो छोटे लेवल्स पे रिट्रेसमेंट ले सकता है मगर वापस वो अप ट्रेंडिंग हो जाएगा क्योंकि उसका जो मेन ट्रेंड है वो अप ट्रेंडिंग है। आइए समझते हैं हम लोग चार्ट की हेल्प से, तो आपको थोड़ा अच्छी तरह समझेगा कि क्या बात कर रहे हैं हम। यहाँ पे देखें तो हम लोग वीकली चार्ट देख रहे हैं। लास्ट वीक में यहाँ पे देखें तो 223 पॉइंट निफ्टी माइनस रही और ये 1.22%। इसके पहले हम लोग देखें तो एक ब्रेकआउट, एक ब्रेकआउट निफ्टी ने दिया था जो लेवल था 17,340 का और उसके बाद उसके ऊपर सस्टेंड हुआ और वहां पे हम लोग ये, ये देख सकते हैं कि 1.80 321 पॉइंट वापस माइनस हुआ था। इस लेवल की बात करें हम लोग 27 सितंबर की। उसी तरीके का एक पैटर्न यहाँ पे हमको देखने मिल रहा है। मतलब निफ्टी ने अपने प्रीवियस लो के कैंडल को ब्रेक नहीं किया है। मतलब हम लोग ये देख सकते हैं कि ये जो वीकली कैंडल है इसके पहले का इस लेवल को ब्रेक नहीं किया है, मतलब 17,839 को ब्रेक नहीं किया है। वीकली चार्ट में हम लोग बड़े टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं, ये हमको ध्यान देना है। हम लोग बड़े टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं। डेली चार्ट में हम लोग डेली चार्ट हमेशा देखते हैं, Daily Market Review, वहाँ पे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि डे टू डे बेसिस पे क्या होगा, मगर एक बड़ा टाइम फ्रेम क्या दर्शा रहा है, क्या बता रहा है, क्या समझा रहा है, वो हम समझ रहे हैं आज। अब बड़ा टाइम फ्रेम में हम लोग ये देखें कि weekly market review last last week के कैंडल को ब्रेक नहीं किया है, मतलब एक पॉजिटिव संकेत है, कंटिन्यू अप ट्रेंडिंग जा रहे हैं। यहाँ पे देखें तो एक साइडवेज भी नहीं हुआ है ये। यहाँ पे ये लेवल्स हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे मार्केट साइडवेज हो चुका था, ये देखें, और फिर एक ब्रेकआउट आया और ये साइडवेज होने के बाद ब्रेकआउट आया, फिर वापस ये साइडवेज हुआ, फिर ब्रेकआउट आया और यहाँ पे देखें तो ये वापस साइडवेज तो नहीं है, एक ब्रेकआउट दिया है और ब्रेकआउट में एक प्रॉफिट बुकिंग आई है। मतलब जिन्होंने भी, जिन्होंने भी 16,000 के लेवल्स पे बाई किया था, जिन्होंने 17,008 के लेवल्स पे बाई किया था, वो थोड़े-थोड़े प्रॉफिट बुक करते हुए निकल रहे हैं। और हम लोग देखें तो क्वार्टर टू के रिजल्ट भी आ रहे हैं हर कंपनी के और क्वार्टर टू के रिजल्ट काफ़ी बेहतर नंबर शो कर रहे हैं। तो मतलब ये है कि कोविड, कोविड का जो इफेक्ट है वो बिजनेसेस पे इतना है नहीं। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जिस तरीके से हंड्रेड, हंड्रेड करोड़ वैक्सीनेशन का एक बेंचमार्क अचीव किया है, तो बहुत कम चांसेस है कि थर्ड वेव आए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीनेशन लोगों के हो गए, हो गए होंगे और उसके वजह से जो थर्ड वेव आए और वापस लॉकडाउन हो उसके चांसेस कम है। और वो हमको चार्ट्स पे और निफ्टी और बैंक निफ्टी का मूवमेंट पे हमको देखने के लिए मिल रहा है। अब बात करें हम लोग मंथली चार्ट पे, तो मंथली चार्ट पे ये देख सकते हैं कि ये month on month, month on month continue Nifty up trending है। अभी हम लोग ये देख सकते हैं कि डेली चार्ट पे एक छोटा सा आपको एग्जाम्पल के साथ समझाने की कोशिश करते हैं। डेली चार्ट पे चार trading session continue Nifty minus रही। देखें तो जो हाई था वो था 18,600 और आज का जो लेवल है वो है 18,100। तो ये देख सकते हैं कि 500 पॉइंट निफ्टी अपने हाई से नीचे आ चुका है। मगर बात करें हम लोग मंथली चार्ट पे, मंथली चार्ट पे ये लेवल दिखते ही नहीं है। क्यों? जो बड़ा टाइम फ्रेम है वो कंटिन्यू अप ट्रेंडिंग है और वो बता रहा है, समझा रहा है कि मार्केट अच्छी तरीके से अप ट्रेंडिंग मूव में ही ट्रेड करेगा। तो ओवरऑल देखें तो निफ्टी अप ट्रेंडिंग मूव में ही ट्रेड कर रहा है और आगे भी चांसेस है कि अप ट्रेंडिंग मूव में ट्रेड करे। अब बात करते हैं मंथली वीकली चार्ट्स पे बैंक निफ्टी की। जहां जहां निफ्टी माइनस है वीकली बेसिस पे, वहीं बैंक निफ्टी प्लस है 2.50 परसेंट, नौ सौ eighty two point, nine eighty two point bank Nifty plus है। और उसके पहले देखें तो एक अच्छा ब्रेकआउट दिया था बैंक निफ्टी ने। तो बैंक निफ्टी में काफ़ी बढ़िया स्ट्रेंथ दिख रहा है और पीएसयूज बैंक देखें तो यहाँ पे लीड कर रहे हैं और वो कंटिन्यू मार्केट को, बैंक निफ्टी को अप ट्रेंडिंग मूव में रखे हुए हैं। अब बात करें हम लोग तो ये देख सकते हैं कि जिस तरीके का मूवमेंट बैंक निफ्टी में है, बहुत कम चांसेस हैं कि बैंक निफ्टी भी नीचे आएगा जैसे मूवमेंट हमको दिखते हैं। बात करें मंथली चार्ट में तो इस मंथ में बैंक निफ्टी ने लाइफ टाइम हाई अचीव किया है और लाइफ टाइम हाई अचीव हम लोग ये देख सकते हैं seven point seven four percent single month में बैंक निफ्टी प्लस है। अब बात करें कि RSI क्या है। RSI देखें तो 69 के ऊपर है मंथली, वीकली देखें तो ये 72 के ऊपर है। और बात करें हम लोग निफ्टी की तो निफ्टी मंथली 80 और वीकली ये 74 है। मतलब हम लोग ये देखते हैं हमेशा कि अगर RSI 60 के ऊपर है तो वो पॉजिटिव संकेत है। तो अगर पॉजिटिव संकेत है तो हम लोग ये देख सकते हैं कि RSI ने एक बार भी सेलिंग सिग्नल, मतलब कोई भी बड़े टाइम फ्रेम में कोई मार्केट नीचे जाने वाला ऐसा सिग्नल नहीं दिया है, मतलब पॉजिटिव संकेत है। ईएमएस की बात करें तो वीकली बेसिस पे फाइव EMA के ऊपर ट्रेड कर रहा है, थर्टीन EMA, twenty EMA, हर ईएमएस के ऊपर निफ्टी ट्रेड कर रहा है। और मंथली चार्ट में भी यही कहानी है, हर ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की तो बैंक निफ्टी भी अपने हर ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है, five EMA, thirteen EMA, twenty EMA. Monthly basis पे बात करें तो मंथली भी हर ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ओवरऑल देखें तो निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों प्लस है। जब भी डीप आए हमको कोशिश करनी चाहिए अच्छे स्टॉक्स बाय करने की, मगर अभी अपॉर्चुनिटी जो दिख रही है वो बैंक निफ्टी में दिख रही है। अगर आप हमें कमेंट करें तो ज़रूर हम बताने की कोशिश करेंगे कि इस मूवमेंट में कौन लीड कर रहा है बैंक निफ्टी में, कौन से स्टॉक्स में हम लोग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं कि कहाँ पे कौन से बैंक का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया होगा जहाँ पे हम अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं। तो ज़रूर आप कमेंट करें, हम कोशिश करेंगे उस कमेंट में आपको वो स्टॉक का नाम देने की। अब बात करते हैं हम लोग एफआईएस का मूवमेंट क्या रहा। एफआईएस की बात करें तो FIS last last trading session में जो 18 अक्टूबर को चालू हुआ था, सिर्फ वहां पे उन्होंने 512 करोड़ का बाइंग किया है। फिर कंटिन्यू वो प्रॉफिट बुकिंग करते हुए हमको दिखे हैं, वो कंटिन्यू सेल कर रहे हैं, ये हम देख सकते हैं। मंथली बेसिस पे देखें तो इस मंथ में उन्होंने 9,869 करोड़ का नेट में सेलिंग किया है, मतलब वो Market में प्रॉफिट बुकिंग करते हुए हमको दिख रहे हैं। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।